मैं जैसे ही लैपटॉप पे क्लिक करूंगा अब मेरे को लैपटॉप से रिलेटेड शो होना चाहिए, और देखो शो हो चुकी है। अभी हुआ कैसे, मैंने जैसे ही लैपटॉप पे क्लिक किया तो choice. So hey everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में बात करेंगे कि आप ChoiceChips की हेल्प से अपने एपीआई को कैसे filter कर सकते हो। तो देखो यार, बहुत ही इजी प्रोसेस है इसका, और मैं आज की इस वीडियो में करने क्या वाला हूँ सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ। देखो मैं यहाँ पे मैंने ChoiceChips ले ली है जिसमें मेरे कुछ वैल्यूज हैं, ऑप्शंस हैं, suppose smartphone, laptop, fragrances, top, sunglasses, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ, सपोज मैं लैपटॉप पे क्लिक करूँ तो मेरे को लैपटॉप से रिलेटेड ही प्रोडक्ट शो हो। सपोज मैं फ्रेग्रेंस पे क्लिक करूँ तो मेरे को फ्रेग्रेंस से रिलेटेड प्रोडक्ट शो हो, ठीक है। तो इसको करने के लिए मैं इस एपीआई का यूज करने वाला हूँ एज यूजुअल डमी json का। अब देखो मैं इस एपीआई का यूज क्यों करता हूँ हर बार अपने वीडियोस में, क्योंकि ये, अ, जो एपीआई है उसमें कोई भी हमें टोकन या ऑथेंटिकेशन नहीं चाहिए होता है, ठीक है। और ये इसलिए आपको समझने में भी आसान होता है। ऑल्दो आप रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो आप इन एपीआई का यूज नहीं करोगे, उसमें आपको टोकन ऑथेंटिकेटेड एपीआई का यूज करना पड़ेगा। लेकिन मैं इसलिए इस एपीआई से बताता हूँ जिसके आप इजीली कॉन्सेप्ट को समझ पाओ और सेम प्रोसेस रहता है उन एपीआई में भी, ठीक है। तो सिंपली मैं इस एपीआई का यूज करने वाला हूँ। अब ये एपीआई करता क्या है मैं वो आपको पहले शो कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे किया। अब ये एपीआई आपको कैटेगरीज के हिसाब से आपको प्रोडक्ट देता है। सपोज मैं यहाँ पे स्मार्टफोन है तो स्मार्टफोन से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट थे इसके पास उसने शो कर दिए। सपोज मैं यहाँ पे लैपटॉप शो करूँ तो मेरे को लैपटॉप से अकॉर्डिंग जितने भी प्रोडक्ट हैं वो मेरे को शो कर देगा। तो इस वीडियो में हम इसी एपीआई का यूज करने वाले हैं। तो मैं सिंपली चलता हूँ इसको कॉपी करके अपने एपीआई सेटअप में और यहाँ पे मैं एपीआई को क्रिएट कर लेता हूँ। आप इस एपीआई का कुछ भी नाम दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रोडक्ट लिस्टिंग एपीआई, ठीक है, और आप अपने यूआरएल को यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। याद रखना, क्या हम हर बार सिर्फ लैपटॉप का ही डेटा फैच करेंगे? नहीं ना, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि अभी हमने स्टार्टिंग में देखा कि भाई हम ChoiceChips की हेल्प से अपने डेटा को filter करने वाले हैं। इसका मतलब जो हमारी कैटेगरीज होंगी वो डायनेमिक होगी, क्योंकि यूजर सेलेक्ट करेगा जिसपे हमें उसका डेटा चाहिए। तो मेरे को ये कैटेगरी डायनेमिक करनी पड़ेगी। तो मैं सिंपली इसको हटाता हूँ और इसकी जगह पे मैं एक वेरिएबल का नाम यहाँ पे दे देता हूँ और इस वेरिएबल को मैं क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसका जो टाइप रहेगा स्ट्रिंग रहेगा और ऐड कर। देखिए आप कहोगे भैया इस कैटेगरी में वैल्यू आएगी कहाँ से, वो हम भेजेंगे जब हम एपीआई को कॉल कर रहे हैं। तो मैं सिंपली जाता हूँ उसको टेस्ट करता हूँ। मैं अभी के लिए मैं स्मार्टफोन दे रहा हूँ इसमें और एक देखते हैं कि हमारा डेटा आ भी रहा है कि नहीं। मैंने टेस्ट किया, डेटा आ रहा है। तो मेरे को सिर्फ इसमें से प्रोडक्ट का ही डेटा चाहिए, तो मैं इसका json पार्ट डिफाइन कर देता हूँ, डॉलर डॉट प्रोडक्ट्स, ठीक है। यहाँ पे डेटा आ चुका है। जिसको नहीं पता json पाथ क्या होता है तो मैं बता दूं कि json पाथ होता है पूरे json में से इस स्पेसिफिक डेटा को एक्सट्रैक्ट करना, ठीक है। मैं यहाँ पे देता हूँ प्रोडक्ट्स, इसको करता हूँ मैं सेव, ठीक है। तो देखो पहला स्टेप तो हमारा कंप्लीट हो चुका है कि हमने एपीआई को सेटअप कर लिया है। अब हमें एक ऐप स्टेट वेरिएबल की नीड होगी जिसको हम एपीआई कॉल करते टाइम भेजेंगे। तो मैं सिंपली जाता हूँ अपने ऐप स्टेट वेरिएबल में और एक ऐप स्टेट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ कैटेगरी नाम से, ठीक है। और मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ और मैं स्टार्टिंग में वैल्यू दूंगा स्मार्टफोन्स। क्यों? क्योंकि जब पेज लोड होगा तो मेरे को सबसे पहले डेटा चाहिए स्मार्टफोन का। अब मेरा यहाँ पे ऐप स्टेट वेरिएबल हो गया। अब क्या करूंगा मैं, जो भी मेरे प्रोडक्ट लिस्टिंग है, याद रखना अभी ChoiceChips का कोई भी रोल नहीं है, अभी सपोज मेरी प्रोडक्ट लिस्टिंग है, उसको मैं सबसे पहले डायनेमिक कर लेता हूँ। तो प्रोडक्ट लिस्टिंग को मैं डायनेमिक करने के लिए सिंपली जाता हूँ list view पे और यहाँ पे बैकएंड क्वेरी को ऐड करता हूँ। मैं एपीआई को चूज कर लेता हूँ और इसमें जो कैटेगरी है, इसमें जो वैल्यू आएगी कहाँ से, सपोज ये बोल रहा है भाई जब आप एपीआई को कॉल करोगे तो मेरे को कैटेगरीज में वैल्यू तो चाहिए। तो मैं क्या कह रहा हूँ भाई, इसमें जो वैल्यू आए वो मेरे ऐप स्टेट वेरिएबल से आए। तो मैंने यहाँ पे ऐप स्टेट वेरिएबल किया और कैटेगरी को चूज कर लिया। तो अब मेरे को आप बताओ कि भाई सबसे पहले जब एपीआई कॉल होगा तो कैटेगरीज में कौन सी वैल्यू? हाँ सही जवाब स्मार्टफोन होगा। क्यों? क्योंकि हमने अपने ऐप स्टेट वेरिएबल जब बनाया तो उसमें डिफॉल्ट वैल्यू क्या दिया है, स्मार्टफोन। तो सबसे फर्स्ट टाइम जब एपीआई कॉल होगी तो यहाँ पे स्मार्टफोन का डेटा हमें शो होगा। मैंने इसको किया कंफर्म और मैं डायनेमिक चिल्ड्रन को जनरेट कर लेता हूँ यहाँ से। यहाँ पे लिखता हूँ प्रोडक्ट लिस्ट और यहाँ पे अपने एपीआई को चूज कर लेता हूँ प्रोडक्ट, और यहाँ पे जो भी जेसन पाथ में डिफाइन कर है उसको कंफर्म करके मैं कंफर्म करता हूँ। अब ये कह रहा हूँ कि भाई डायनेमिक चिल्ड्रन तो जनरेट कर दूंगा, लेकिन मेरे को बताओ तो कि भाई कौन सा डेटा कहाँ रहना है। तो मैंने सिंपली कहा कि भाई ओके मैं बताता हूँ। तो अब देखो, अब आपको वेरिएबल सेट करने हैं। सपोज यहाँ पे टाइटल में क्या है, तो मैं सिंपली जाता हूँ इस पे और यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्ट चूज करके मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि भाई इसमें मेरे को चाहिए डॉलर डॉट टाइटल। क्यों कर रहा हूँ, देखो ध्यान से देखो, जब मेरे को डेटा आ रहा है ना तो मेरे को एक प्रोडक्ट का डेटा ये आ रहा है, तो मेरे को इसमें टाइटल दिखाना है तो मेरे को डॉलर डॉट टाइटल करना पड़ेगा। तो मैंने इसको किया कॉपी और मैं यहाँ पे चलता हूँ टाइटल दे दो, मैंने इसको किया कंफर्म। इसी वेरिएबल को मैं कॉपी करके हर जगह मैं यूज करने वाला हूँ। प्राइसिंग में जाता हूँ तो प्राइसिंग में इसका यूज करूंगा, टाइटल की जगह पे मैं प्राइस लिख, ठीक है, और कंफर्म करता हूँ। अब क्वांटिटी मेरे को अभी के लिए नहीं चाहिए तो मैं इसको करता हूँ डिलीट, और इमेज के में जाके मैं उसी वेरिएबल की जगह पे टाइटल नहीं, मैं यूज करने वाला हूँ थंबनेल। मैंने इस पर क्लिक किया और थंबनेल चूज कर लिया, ठीक है। तो हमारे भाई लिस्टिंग तो डायनेमिक हो चुकी है, ठीक है। एक बार टेस्ट करके देखते हैं कि एक्चुअल में हमारी जो फर्स्ट लिस्टिंग है जिसमें हम डिफॉल्ट वैल्यू क्या दे रहे हैं, स्मार्टफोन, एक्चुअल में वो आ भी रही है कि नहीं। उसके बाद हम ChoiceChips का काम करने वाले हैं। तो मैं सिंपली जाता हूँ टेस्ट मोड पे, क्लिक करता हूँ, ये हमें टेस्ट मोड ओपन करके दे देगा। ये थोड़ा सा टाइम लेता है तो उसको करते हैं हम स्किप। तो देखो यार, हम आ चुके अपने टेस्टिंग मोड पे और यहाँ पे एज यूजुअल हमें स्मार्टफोन का डेटा मिल रहा है। स्मार्टफोन का डेटा इसलिए मिल रहा है क्योंकि हमने ऐप स्टेट वेरिएबल में हमने स्मार्टफोन को पास किया हुआ है, ठीक है। अब मैं क्या कह रहा हूँ कि भाई एट द टाइम वो लैपटॉप पे क्लिक करे, मेरे को लैपटॉप के सारे प्रोडक्ट चाहिए। एट द टाइम वो फ्रेग्रेंस पे क्लिक करे, मेरे को फ्रेग्रेंस का सारा डेटा चाहिए, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, जैसे ही यूजर ChoiceChips को सेलेक्ट करे, मैं उस पर एक ऑन सेलेक्ट पे एक इवेंट कॉल करा दूंगा या एक्शन कॉल करा दूंगा और उस एक्शन में अपने ऐप स्टेट वेरिएबल को अपडेट करा दूंगा नई वैल्यू से, ठीक है। अब सुनने में थोड़ा सा हार्ड लग रहा होगा लेकिन है बहुत सिंपल। चलते एक बार करके देखते हैं, बहुत ही ईजी है। तो मैं सिंपली जाता हूँ अपने ऐप में और यहाँ पे ChoiceChips पे मैं क्लिक करता हूँ। तो देखो मैंने अभी इनिशियल वैल्यू इसको स्मार्टफोन दे रखी है, इसलिए स्मार्टफोन सेलेक्टेड है। मैं इस पर क्लिक करके सिंपली एक एक्शन परफॉर्म करता हूँ और ऑन सेलेक्ट पे, और मैं कहता हूँ जैसे ही इस पे कोई सेलेक्ट करे तो एक अपडेट ऐप स्टेट नाम का एक एक्शन कॉल कराओ, ठीक है। और मेरे जो वैल्यू है कैटेगरी नाम पे उसमें वैल्यू सेट करा दो। लेकिन ये कह रहा है कि भाई सेट कराऊंगा क्या, तो मैं कह रहा हूँ ये जो विजिट है उसमें जो ChoiceChips है, मतलब जो भी यूजर ChoiceChips में वैल्यू सेलेक्ट करा है उस वैल्यू को सेट करा दो कैटेगरी वाले ऐप स्टेट वेरिएबल, ठीक है। बस इतना ही करना है और उसके बाद रिबिल्ड कर दो करंट पेज को, मतलब करंट पेज को रीलोड कर दो नई वैल्यू के साथ, ठीक है। तो इतना ही करना था। अब मैं सिंपली करता हूँ इसको क्लोज और चलते हैं अपने ऐप में और इसको एक बार रीलोड करता हूँ मैं और देखते हैं जो भी हमने अभी रायता फैलाया है वो एटलीस्ट काम भी कर रहा है कि नहीं। तो देखो यार पहली बार में हमारे सारे स्मार्टफोन से रिलेटेड प्रोडक्ट आ चुके हैं। क्यों? क्योंकि हमारे ऐप स्टेट वेरिएबल में स्मार्टफोन डिफॉल्ट वैल्यू में हमने सेट कराया है, ठीक है। बट मैं जैसे ही लैपटॉप पे क्लिक करूंगा अब मेरे को लैपटॉप से रिलेटेड शो होना चाहिए और देखो शो हो चुकी है। अब ये हुआ कैसे? मैंने जैसे ही लैपटॉप पे क्लिक किया तो ChoiceChips में जो भी वैल्यू यूजर ने सेलेक्ट किया, मतलब इस बार क्या था, लैपटॉप था, तो उसने लैपटॉप को सेट करा दिया उस ऐप स्टेट वेरिएबल में। पहले क्या था, स्मार्टफोन, लेकिन जैसे मैंने लैपटॉप पे क्लिक किया तो उस ऐप स्टेट वेरिएबल में अब कौन सी वैल्यू थी, लैपटॉप। तो अब क्या किया उस एपीआई ने, लैपटॉप से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट आपको शो कर दिए। सेम अगर मैं टॉप पे क्लिक करूं तो टॉप से रिलेटेड आपको सारे शो हो जाएंगे। अगर मैं सन ग्लासेस पे क्लिक करूं तो सन ग्लासेस से जितने भी रिलेटेड प्रोडक्ट होंगे आपको शो हो जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको आज की वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दो यार। अगर आपको कुछ भी ऐसे आप चाहो सजेशन देना है या कोई भी आपको थॉट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में उस थॉट को लिख सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching.
Reason why we lose.